असलावलेकूं कैसे आप सब अलम्दल्ल्ला मैं भी ठीक हूं मज़े मूं खुश रूँ और हम आज बहुत ही असान सी रेसिपी बनाने वाली हूं जो है नान कताई और बहुत ही अच्छी सबकों लगती है बच्चों को बड़कों सबकों पसल आती है आईए बनाने के लिए मैंने एक कप लिया है मैदा भरके इसको छान लेंगे है कि दो चमत भरके यह बैसन और दो चमत भरके लिए मैंने यह सूजी इसे भी छान लेते हैं आई पड़े असको एक्साइट कर देते हैं और मेरी बड़ा वाल रख लिया है औंगी कप में एक कॉप लेत्यां गीक यह कौना देशी घी है आप अब मीव मैंव बना अच्छा से फेड लेंगे फिलपी सा बना लेंगे इसको अच्छा से चीनी घुल जाए और ये चार छोटी लाइटी मैंने ये पूट लिए इसे भी डाल देते हैं इसमें तो ये थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे जो हमने मैदा और वैसन चान के रखा सूजी थोड़ा डालेंगे अच्छा सारा मिला देती हूं अच्छा सारा मिला देती हूं अच्छा से पूट देलेंगे तो ये पास्वाजार देते हूं सारा डाल दी हामने अब हाथ से करेंगे, इसे सारा निकाल देती है, इसके अंदर फस गया है, देखिया, असानी से निकल गया, खलके हाथ से मिला लेंगे से, चे-7 मिनट के लिए, रखे रख देते हैं, यह मैंने नान के टाइप लागने के लिए थोड़े पिस्टे काटे हैं, थोड़े बदाम और थोड़े यह बड़ी लाइची के दाने हैं यह, इसके दाने निकाल ली है, मैंने एक पोट रख लिया है, और इसके अंदर, मैं कि नमक कर देंगे और दस मिनट के लिए इसको गरम होने देंगे आज हम नानकता इसमें बनाएंगे 10 मिनट के लिए इसको ढखके गरम कर लेते हैं और में पास एक स्टेंड है इसके इंदर रख देंगे प्लेट में दूसरी एक प्लेट रख ली है इस पर मैंने घी का गिरीज कर लिया हाथ उससे बरश से घी लगा लिया मैंने इस पर और मैं इस तरह बोल बना बना के रख दूंगी इस तरह दूर दूर रखेंगे इस तरह हम दूर दूर रखेंगे फासले से और इस पर बदाम पिस्ता और यह बई लाइची की दाने बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस से लाइची की दाने से इसको भी रख देंगे हम मैंने ढग दिया एक प्लेट रख दी मैंने इसके अंदर यह जो रख देते हैं वीडियों आज पर हम दस मेंट से पहले चेक कर लेंगे यह दस मेंट हो चुक है यह से रखे हुए कि अच्छी बेख हो गई है मैं इसको अब निकाल रिपी इस प्लेट को अराम से किसी से अराम से निकाल लेंगे हम हमने ऐसे पेड़े बना बना के रखने हैं तो फ्लेट नहीं करना और अब मैं यह जो बचा था इसको में डालके इसमें रख देती हूं अराम से इसको बेख कर लेंगे बीबीश में से चेक करते रहेंगे आई चेक कर लेते हैं मैंने बीबीश में दो बाइस को चेक कर रहा था किक्या चेक नहीं करेंगे तो यह जल जाएंगी अब यह भी बेख हो चुकी है इसे निकाल लेते हैं प्लेट बाहर निकाल लेते हैं अराम से लगाले निकाले करें ते टोट जाएंगे तो और यह ज़िए नानकता ही बनके तयार हों गई है चूले पर अराम से बन जाती है आप भी के पीछे से और साइड में दों तरफ से दे कि अच्छी लग रही है इस तर आप पिस्ता भी लागा सकते हैं आप इलाइची भी लागा सकते हैं आप बदाम भी लागा सकते हैं मैंने आपको तीन तरह की बना के दिखाईए कि आप कुछ भी लगा सकते हैं इसमें बहुत ही ट कुछ दिनों पहले कहा था नान कताई के लिए आज मुझे मोका मिला तो मैंने नान कताई बना ली और आप भी बनाईएगा आपके साथ में शेयर करिये नान कताई की रेसिपी इंशाला और नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे लापीज